नमस्कार, आप देख रहे हैं Panchpargana khabar और मैं हूं आपके साथ मानवी ठाकुर। शुरुआत करते हैं आज की खास खबरों से। चालान लेकर नदी घाट से बालू की चोरी खूब हो रही है। बालू लाइसेंस धारक शशि भूषण महतो बालू संचालक से पैसे लेकर बालू चोर बना दिया है। Panchpargana khabar के पड़ताल में मामला सामने आया है कि जहां बालू लाइसेंस धारक शशि भूषण महतो की बालू स्टॉक है, वहां पर करीब दो महीने से गाड़ी ही नहीं गई है। आसपास के लोग कैमरे के सामने बात रखने से कतराते हैं, इसलिए स्टिंग ऑपरेशन के माध्यम से पड़ताल के दौरान Panchpargana khabar को जानकारी मिली है। वैधता तरीके से बालू के चालान लेकर रात होते ही सैकड़ों बालू संचालक बालू की चोरी करने में नदी घाट पर उतर आते हैं। अवैध बालू खनन में लिप्त बालू संचालकों पर किसी दिन बड़ी कार्रवाई हो सकती है। नदी घाट में बालू उत्खनन और परिवहन पर वर्तमान में रोक है। बालू घाट की बंदोबस्ती नहीं हुई है। इधर अवैध खनन पर प्रशासन वर्तमान मौन साध लिया है, जैसे अपने क्षेत्र में खनन की जानकारी ही नहीं। मामला रांची जिला के Panchpargana क्षेत्र की है। इन दिनों धंधा तेजी से फल फूल रहा है। रात होते ही सैकड़ों बालू गाड़ियों का टाटा रांची मुख्य मार्ग से देखा जा सकता है। सभी बालू गाड़ी बुंडू के नदी घाटों से बालू की चोरी कर सरकार को चूना लगाने में जुटे हैं। ये समस्या तब उत्पन्न हो गई जब बालू लाइसेंस धारक शशि भूषण महतो उर्फ मंटू अपने बालू भंडारण से बालू नहीं देकर बालू की चोरी करवाने की आजादी दे दी है, ताकि बुंडू के हेठ बूढ़ाडीह में स्टॉक बालू जस का तस रहे और मामला सामने आने पर उक्त बालू स्टॉक को देखने से सहूलियत हो सके, ताकि लगे कि वास्तविक में स्टॉक से ही बालू की उठाव होती है, जबकि स्टॉक से बालू की उठाव होने से दो या तीन दिन के अंदर ही स्टॉक बालू खत्म हो सकती है। लेकिन बालू लाइसेंस धारक शशि भूषण महतो पर हर रात सौ से ज्यादा टर्बो बालू गाड़ियों को लेवल चालान थमा देते हैं और चालान लेकर बालू गाड़ी रात में नदी घाट से बालू की चोरी करने में जुट जाते हैं। ये खेल पिछले अनेक महीनों से चलता आ रहा है। कार्रवाई के अभाव से नदी घाट से बालू खनन का धंधा तेजी से पांव पसार रहा है। ये खेल प्रशासन के सामने खेला जा रहा है और प्रशासन मौन है। बालू लाइसेंस धारक शशि भूषण महतो उर्फ मंटू कभी कभी चालान काटना बंद कर देते हैं। चालान में सौ सीएफटी बालू का दर एक हजार है, लेकिन सौ सीएफटी बालू में छप्पन सौ रुपए अवैध से चालान के नाम पर वसूला जाता है। चर्चा है इस खेल में स्थानीय प्रशासन की संलिप्तता है, जिस कारण से कार्रवाई नहीं होती, गाड़ियों की धरपकड़ नहीं होती। इधर बालू लाइसेंस धारक शशि भूषण महतो उर्फ मंटू ने Panchpargana khabar से फोन पर बात करते हुए दावा किया कि तिरलूडीह घाट से बालू लाकर बुंडू के हेठ बुढ़ाडीह में बालू का भंडारण किया गया है और भंडारण से ही पहले टर्बो वाहनों को बालू दिया जाता है, फिर सौ सीएफटी बालू में केवल एक हजार रुपए का ही चालान लिया जाता है, अवैध वसूली नहीं की जाती है। वहीं इधर बुंडू एसडीओ संदीप अनुराग टोपनो मामले को गंभीरता से लिए है, जांच करते हुए कार्रवाई करने की बात कही है। आज की खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए Panchpargana khabar। नमस्कार।